नमस्ते दोस्तों, पानी पूरी तो मुझे लगता है हर किसी को पसंद आती है, उसमें भी खास करके मुंबई जुहू चौपाटी की पानी पूरी का नाम आ जाए तो तो भाई ऐसा लगता है कि कब ये खाना मिल जाए। तो वही टेस्ट आज हम घर पर बनाएंगे पर बिना गैस जलाए। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी इमली ले ली है। इमली में से मैंने बीज हटा दिए थे, इसके ऊपर जो भी कुछ ऐसे रेसे हो ना उसे भी हटा देंगे ताकि हमें ये पीसने में आसानी हो जाए। जितना मैंने इमली लिया उतना ही मैंने गुड़ ले लिया है। अब यहाँ पर मैंने उतना ही पानी लेकर इसे पाँच से दस मिनट के लिए भिगो कर रख दिया था। आपके पास ज़्यादा समय हो तो इसे ज़्यादा भिगा कर रख दोगे तो इसका रिजल्ट आपको बेस्ट मिलेगा। तो यहाँ पर जो है ये हमारा इमली और गुड़ को छोटे वाले मिक्सर के जार में ले लेंगे। पानी बहुत ही कम डालेंगे ताकि इसकी अच्छे से हम पेस्ट बना सके। ज़रूरत पड़े तो थोड़ा-थोड़ा पानी फिर से डालते जाएंगे और एक स्ट्रेनर में इसको हम छान लेंगे ताकि इसके ऊपर थोड़े भी कुछ रेशे होंगे ना तो वो स्ट्रेनर में अलग ही रह जाएंगे। आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही में आधा छोटा चम्मच सादा नमक, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर भी इसमें ऐड कर दिया था, वो दिखाना मैं भूल गई हूँ। थोड़ा सा मैंने जलजीरा भी ऐड कर दिया है। तो इसे साइड में रखते हैं। अब बनाते हैं पुदीने का ठंडा ठंडा पानी, जो कि पानी पूरी की जान और शान। तो यहाँ पर हम पुदीने का पानी बहुत ही आसानी से बन जाए ऐसा बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक कप के जितना ताज़ा धनिया, आधा कप मैंने पुदीना और चार से पाँच हरी मिर्च, आधा इंच से भी कम उतना मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है। इसे अच्छे से धोकर छोटे वाले मिक्सर के जार में हम इसे पेस्ट बना लेंगे। और वही मिक्सर के जार में मैंने और एक कप पानी डालकर ये चटनी में ऐड कर दिया है और एक नींबू का रस भी डाल देंगे ताकि इसका कलर भी बहुत अच्छा रहेगा और टेस्ट भी। यहाँ पर मैंने दो चम्मच सौंफ को पहले से ही पानी में भिगो कर रखा था, उसे भी ऐड कर देंगे। सौंफ का पानी इसमें बहुत अच्छा लगता है। आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच काला नमक, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा, आधी छोटी चम्मच जलजीरा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। यहाँ पर ये पूरा एक लीटर पानी बन जाएगा, उसका मेजरमेंट है।
आप इसमें चक्कर कोई चीज़ कम ज़्यादा हो तो फिर ऐड कर सकते हो। और आधा छोटा सैसे मैंने जलजीरा पाउडर भी ऐड कर दिया है। और एक बाजू यहाँ पर हमारी सारी चटनियाँ तैयार है तो इसमें ढेर सारा बर्फ़ भी डाल देंगे।
बिना गैस जलाए पुदीना का चटनी तो हम बना सकते हैं, पर मीठी इमली की चटनी भी बहुत ही टेस्टी ऐसी हमने बना ली और उसमें ढेर सारा बर्फ़ और ढेर सारा प्यार भी आ गया। तो ये दोनों चटनियाँ हमारी तैयार है। आप इसमें तीखापन या फिर खट्टा मीठापन अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हो। अब जो हमने ये पुदीना वाला पानी बनाया है ना दोस्तों, इसको हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़ी सी ये हमारी गुड़ और इमली वाली चटनी भी थोड़ी सी ऐड कर देंगे ताकि इसमें ना और भी बढ़िया टेस्ट आ जाए। ये सीक्रेट आप ज़रूर से ट्राई करिएगा दोस्तों, बहुत ही टेस्टी पानी बन जाता है ऐसा करने से। और यहाँ पर आ गया हमारा चटपटा आलू बनाने की बारी। भाई हम बिना फायर बनाते तो आलू पहले से हमारे पास उबले हुए रहते हैं, तो उसी का मैंने यूज़ किया है। यहाँ पर ले लेंगे हम आधी छोटी चम्मच से भी कम उतना नमक और आधी छोटी चम्मच से भी कम उतना मैंने यहाँ पर चाट मसाला ले लिया है। और यहाँ पर मान लीजिए मैंने कुछ 250 से 300 ग्राम के आसपास आलू लिए हैं और साथ में थोड़ा सा मैंने जलजीरा ऐड कर दिया था। और देखिए हमारी ये पानी पूरी की प्लेट लगने जा रही है। अब जो हमने पुदीना की चटनी बनाई है उसके ऊपर थोड़ी सी हम बूंदी डाल देंगे और पूरियों में भी हम थोड़ी थोड़ी सी बूंदी डाल देंगे। दोस्तों आज की ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करने में बिल्कुल भी देर ना करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दे ताकि ऐसी ही आसान सी रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। पानी पूरी लवर्स, ये पानी पूरी बनाकर अपने कमेंट मुझे ज़रूर से दीजिएगा कि आपको ये पानी पूरी की रेसिपी कैसी लगी।